हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? Welcome to the channel. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 5 DAY BANKING को लेके। दोस्तों, आप सभी वेट कर रहे होंगे 5 DAY BANKING को लेके, लेकिन अभी तक कोई भी अपडेट नहीं दिया गया है Ufbu की तरफ से, आपकी किसी भी यूनियन की तरफ से। दोस्तों, जब यूनियन से पूछा गया तो यूनियन ने ये कहा कि हमने Iba से 5 DAY BANKING पे लगभग सहमति बना ली है 40 मिनट्स बढ़ाने के लिए, और Iba ने department of financial services government of India के पास अप्रूवल के लिए भेज दिया है, लेकिन अभी तक कोई भी अपडेट बैंकर्स को नहीं मिला। इसी को लेके RTI cell of we bankers ने एक RTI डाली है Dfs में, और जानते हैं RTI में क्या-क्या सवाल पूछे गए हैं 5 DAY BANKING को लेके। लेकिन दोस्तों, अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये आपकी स्क्रीन में RTI है जो कि डाली गई है RTI cell of we bankers के द्वारा। ठीक है, देखते हैं क्या कहा गया है। दोस्तों, इस RTI में सबसे पहले कहा गया है हमको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए जिस भी फॉर्म में हो under section two F of RTI 2005। किसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए, अब उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले point number 1, copy of proposal of Iba, यानी जो भी Iba ने आपको प्रपोजल भेजा है डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज को for implementation of 5 day week in banks, यानी 5 DAY WEEK को इंप्लीमेंट करने के लिए जो भी प्रपोजल भेजा है Iba ने वो हमें बताया जाए, अगर कोई रिसीव हुआ है तो डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज के पास। अभी तक हमारे जो यूनियंस हैं वो हमसे यही कहते हैं कि हमने जो हमारा Iba है उसने Dfs को लेटर भेज दिया है 5 DAY BANKING को इंप्लीमेंट करने के लिए, जैसे अप्रूवल आ जाएगा हम आपको बता देंगे। लेकिन दोस्तों, जब कोई भी कॉपी नहीं आई है Iba की तरफ से कि क्या, अ, लेटर भेजा गया है, तो दोस्तों ऐसा है ना कि जो आपका Iba है वो RTI के अंडर नहीं आता है, इसलिए Iba से तो पूछा नहीं जा सकता। इसीलिए डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज से RTI सेल पूछ रहा है कि अगर आपको कोई कॉपी भेजी गई है तो कॉपी हमको भी दिखाइए 5 DAY WEEK के इंप्लीमेंटेशन के लिए। नेक्स्ट चीज़ जो पूछी गई है वो ये है, क्या 5 DAY WEEK जो बैंक्स में मिलेगा जैसे और इंस्टीट्यूशंस में मिलता आ रहा है, अगर हाँ तो उसकी भी डिटेल्स दी जाए Dfs की तरफ से। थर्ड चीज़ जो पूछी गई है वो है कि वो टेंटेटिव डेट बताई जाए जिसमें गवर्नमेंट ऑफ India अपनी पावर्स को यूज़ करते हुए सेक्शन 25 ऑफ, ऑफ नेगोशिएबल एक्ट 1881 से सभी सैटरडेज ऑफ कर देगी बैंक्स में। तो दोस्तों, ये तीन चीज़ें इस RTI में पूछी गई हैं। अब देखते हैं इस RTI का रिप्लाई कब तक आता है Dfs की तरफ से। जो भी रिप्लाई आएगा वो बैंकर्स को कम से कम ये तो बता देगा कि हाँ सही में Iba ने Dfs को कोई लेटर भेजा है कि नहीं 5 DAY BANKING के लिए, और अगर Dfs सोच रहा है 5 DAY BANKING के लिए तो ये कब तक इंप्लीमेंट हो पाएगा। दोस्तों, यही है इस RTI में। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।